हमारे देश के नेता, हम सब के नेता आदरणीय राहुल गांधी जी, अखिल भारतीय Congress कमेटी के महासचिव बाबरिया जी, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, दिग्विजय सिंह जी, अरुण यादव जी, राहुल सिंह जी, पचौरी जी, भूरिया जी, विवेक तनखा जी, हमारी कहाँ गई मीनाक्षी जी, सभी यहाँ दूर दूर से आए हुए भाइयों और बहनों, सबसे पहले तो मैं आप सबका धन्यवाद करना चाहता हूं। इतनी कड़ी धूप में आप सब यहां उपस्थित हुए, आपने Congress की आन रखी, शान रखी, आपने Congress की संस्कृति, Congress के सिद्धांतों में, Congress की सभ्यता में विश्वास रख के आप कमर ठान के यहां आए हैं। राहुल जी, राहुल जी, राहुल जी, अध्यक्ष पद संभालने के बाद ये पहला कार्यक्रम है आपकी उपस्थिति में, और मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने ये जिम्मेदारी मुझे दी। राहुल जी, आप ऐसे प्रदेश में आए हैं जहां हर वर्ग पीड़ित है। राजनीति के इतिहास में ऐसा नहीं हुआ कि हर वर्ग पीड़ित होए। किसान की बात हो गई, मैं दोहराना नहीं चाहता हूं। आज हमारा भटकता हुआ नौजवान जो यहां बैठा है, जोश में है, पर दिल और दिमाग में आक्रोश है। आज हमारे असुरक्षित महिलाएं होएं, हमारे व्यापारी होएं, मध्य प्रदेश का हर वर्ग परेशान है। और हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो कहते हैं मैं किसान का बेटा हूं, किसान का बेटा हूं। ऐसा बेटा जो किसानों पर गोली चलाता है, ये किसान का बेटा अपने आप को कहता है। और सबसे ज्यादा अन्याय, सबसे ज्यादा अन्याय, सबसे ज्यादा धोखा और साथ साथ सबसे ज्यादा अपमान हमारे मध्य प्रदेश के किसानों पर हुआ है। पूरे देश भर में ऐसा कोई उदाहरण नहीं है। और शिवराज सिंह जी कहेंगे कि मैं किसान का बेटा हूं। कितना अन्याय! मुझे याद है, मुझे याद है आप सबके बीच में, किसानों के बीच में हम आते थे। Congress की सरकार थी, Congress की सरकार दिल्ली में थी। आपकी मांग होती थी समर्थन मूल्य बढ़वाइए। Congress की सरकार में समर्थन मूल्य बढ़ता था, हर साल समर्थन मूल्य बढ़ता था। सही बात है ये। और आज और आज किसान समर्थन मूल्य बढ़ाने की बात नहीं करता, किसान तो कहता है मुझे समर्थन मूल्य दिलवाइए, मेरे साथ न्याय करिए, मेरा अपमान रोकिए, मेरे घर में, मेरे मकान में, मेरी झोपड़ी में जो पुलिस वाले, जो बिजली के बिल वाले आते हैं, इनको रोकिए। आज ये तस्वीर हमारे सामने है और इतने सारे राहुल जी, इतने सारे यहाँ नौजवान उपस्थित हैं। आज के नौजवान में अपनी सोच है, आज के नौजवान में एक तड़फ है। आज का नौजवान कोई ठेका नहीं चाहता, आज का नौजवान कोई कमीशन नहीं चाहता, आज का नौजवान तो अपने हाथों को काम चाहता है, व्यवसाय का मौका चाहता है। ये आज नौजवानों की तड़फ है। और हर साल हर साल शिवराज सिंह घोषणा करेंगे, हर साल शिवराज सिंह घोषणा करेंगे कि तीस हजार करोड़ रुपए का निवेश मध्य प्रदेश में आ रहा है। पर सच्चाई तो ये है कि सच्चाई तो ये है कि मध्य प्रदेश में जितने उद्योग खुलते नहीं है, उससे ज्यादा उद्योग बंद हो जाते हैं। ये आज मध्य प्रदेश की सच्चाई है। और आज का नौ भटकता हुआ नौजवान की तड़फ को ये पहचानते नहीं है। इंदौर में बड़ा सम्मेलन करते हैं, बहुत बड़ा सम्मेलन ये हर साल तेरह सालों से करते हैं और बड़ी बड़ी घोषणाएं होती हैं, बड़े बड़े विज्ञापन निकलते हैं। आप तो देखते हैं ना विज्ञापन, सब विज्ञापन आप देखते हैं कि कैसे शिवराज सिंह की फोटो, कैसे शिवराज सिंह जी की फोटो तीस दिन में से पच्चीस दिन अपने मध्य प्रदेश के लगभग एक हजार एक हजार अखबारों में शिवराज सिंह अपनी फोटो छपवाते हैं। इसका कितना खर्चा होता है? दो सौ करोड़ रुपए महीने का खर्चा अपनी फोटो छपवाने में, पच्चीस दिन में से तीस दिन एक हजार अखबारों में। मैं तो शिवराज सिंह जी को कहता हूं कि एक महीने अपनी फोटो मत छपवाओ, दो सौ करोड़ रुपए हमारे नौजवानों की काम आ जाएगी, नौजवानों को दे दो। ये मैं शिवराज सिंह जी को कहता हूं। और ये विज्ञापन, तरह तरह के विज्ञापन, विज्ञापन में दिखा विकास, विज्ञापन में दिखा विका, विकास, पर मैदान में भूख और प्यास। ये आज मध्य प्रदेश की तस्वीर है। और ये देख नहीं सकते, ये सुन नहीं सकते, ये सुन नहीं सकते। इनकी आंखें, इनकी कान बंद हैं, इनकी आंखें नहीं चलती, इनके कान नहीं चलते।
पर मुंह बहुत चलता है, मुंह बहुत चलता है इनका। किस तरह आप सबको गुमराह करेंगे, किस तरह की कलाकारी की राजनीति। और ये आज भी आज भी पिछले तीन महीनों में कितनी घोषणाएं करी हैं शिवराज सिंह जी ने, मैं पूछना चाहता हूं। फिर से हमारे भोली भाली जनता, मध्य प्रदेश की भोली भाली जनता को गुमराह करने के लिए ये आज हमारे सामने है। मैं तो शिवराज सिंह जी को कहता हूं कि शिवराज सिंह जी, घोषणाओं का समय खत्म हो गया, अब तो हिसाब किताब देने का समय आया है। ये जो जनता सामने बैठी है, आज हमारे किसान हैं, आज हमारे नौजवान हैं, इनको आप हिसाब किताब दीजिए। घोषणाओं से ये सेटिस्फाई नहीं होने वाले हैं। मैं तो आपसे एक ही निवेदन करना चाहता हूं कि आप सच्चाई पहचानिए। तस्वीर हमारे सामने है, किस प्रकार किस प्रकार हमारे मध्य प्रदेश की जनता को इन्होंने ठगा है, किस प्रकार हमारे हर वर्ग को ठगा है। मध्य प्रदेश का मतदाता कभी कभी निराश होने को भी तैयार हो जाता है, पर मध्य प्रदेश का मतदाता को अगर ठगा जाए, मैं तो साफ कहता हूं, आरोप लगाता हूं कि मध्य प्रदेश के मतदाताओं को किस प्रकार इन्होंने ठगा है। और अंत में एक और बात कहना चाहता हूं, ये ये आगे आने वाला चुनाव कमलनाथ के भविष्य का नहीं है, Congress Party के भविष्य का नहीं है। ये चुनाव अगले छह महीने में मध्य प्रदेश के नौजवानों के भविष्य का चुनाव है। ये चुनाव मध्य प्रदेश के किसानों का चुनाव है, उनका भविष्य सुरक्षित रखने का चुनाव है। और Congress की सरकार, इसमें कोई शक नहीं, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, कोई शक नहीं कि Congress की सरकार बनेगी और Congress की सरकार एक नया नक्शा बनाएगी। मध्य प्रदेश के लिए एक नया नक्शा बनेगा। इस नए नक्शे में हमारा किसान होगा, हमारा नौजवान होगा, हमारे व्यापारी होंगे। आज मध्य प्रदेश को सुरक्षित रखने के लिए केवल एक नए नक्शे की जरूरत नहीं है, नए कानून की जरूरत नहीं है, पर व्यवस्था में परिवर्तन की आवश्यकता है। और मुझे ये पूरा विश्वास है कि अगर आप सबने आप सबने अपनी कमर ठान ली, कोई शक नहीं है, आपको भी कोई शक नहीं है, आपने अगर अपनी कमर ठान ली, इसमें कोई शक नहीं कि छह महीने बाद मध्य प्रदेश की विधानसभा में Congress का झंडा लहराएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।